Hello future doctors, in this video I am going to discussing about a super trick for symmetry of flower. Morphology of flowering plant के चैप्टर से मैं पहली ट्रिक यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। आगे जो भी ट्रिक्स होगी मैं अदर वीडियो में डिस्कस कर दूंगा। आज के वीडियो में हम सिमेट्री ऑफ फ्लावर से रिलेटेड जो भी हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए अलग-अलग से बात कर लेते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। सिमेट्री ऑफ फ्लावर के अंदर अपन तीन टाइप की सिमेट्री पढ़ते हैं। पहले तो ये ध्यान रखिए माइंड में। पहली जो सिमेट्री होती है जिसको एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री या रेडियल सिमेट्री या त्रिज्या सममित हिंदी में बोलते हैं, और दूसरी जो होती है उसको बोलते हैं जाइगोमॉर्फिक या एक व्यास सममित, और तीसरी होती है उसको बोलते हैं एसिमेट्रिक या असममित। तीनों के लिए अलग-अलग हिंदी और इंग्लिश के लिए हम, हम ट्रिक देखते हैं ताकि आपको ये अच्छे से याद हो जाएगा। ट्रिक डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि यार ये टाइम जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीशियस है और इस टाइम को आपको गंवाना नहीं है, क्योंकि इस टाइम में आपको मैक्सिमम लोड, बहुत ही ज़्यादा लोड लेना पड़ता है, जिससे आपको एक डिप्रेशन भी आ सकता है। आपके रिलेटिव्स वो भी बोलेंगे कि यार क्या कर रहे हो, क्या नहीं हुआ। तो हमेशा एक बात ध्यान रखना, अगर कोई आपको कुछ बोले, कुछ आपके ड्रीम्स के अगेंस्ट बोले, तो उसको बोलना, यूं कैसे कर दूं सपनों का अंत तुम्हारी बातों से, जगा हूं जिसके लिए, पूछो मुझसे या पूछो उन डरावनी काली रातों से। यूं कैसे कर दूं अपने सपनों का अंत तुम्हारी बातों से, जगा हूं जिसके लिए, पूछो मुझसे या पूछो उन डरावनी काली रातों से। ठीक है, हाँ चलो ट्रिक डिस्कस करते हैं, ज़्यादा इमोशनल नहीं बनना है। सिमेट्री ऑफ फ्लावर के अंदर हिंदी के लिए आपको तीन लाइनें याद रखनी है, पहले, दूसरे और तीसरे तीनों एग्जाम्पल्स के लिए। धूर्त सर को मिर्ची लगी क्योंकि वो तिरजिया सम्मित निकले, गुलमर को कैसे कोई दो भागों में बांटे, कहो ना नहीं बांटूंगा मैं। ठीक है, अब इस ट्रिक का मतलब क्या है वो समझते हैं। पहला जो है रेडियल सिमेट्री यानी कि तिरजिया सम्मित, जिसके एग्जाम्पल्स होते हैं धतूरा, मिर्ची, सरसों हिंदी में, यानी कि धूर्त सर को मिर्ची लगी, धूर्त मतलब हो गया धतूरा, सर मतलब हो गया सरसों, को मिर्ची मतलब मिर्ची लगी क्योंकि वो तिरजिया सम्मित निकले हैं। ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले को यहाँ ऐसे याद रख सकते हो, चल मस्त एक्टिंग देता हूँ, चल मस्त एक्टिंग देता हूँ मैं आ गया चिल्ली, मस्त मतलब मस्टर्ड, एक्टिंग मतलब एक्टिनोमॉर्फिक, और देता हूँ मतलब धतूरा। इंग्लिश मीडियम वाले ये लाइन याद रख सकते हैं। ठीक है, सेकंड अपन बात करते हैं जाइगोमॉर्फिक फ्लावर के लिए। जाइगोमॉर्फिक फ्लावर के लिए आपको लाइन याद रखनी है, गुलमर को कैसे कोई दो भागों में बांटे। हिंदी वाले याद रखना, गुलमर को कैसे कोई दो भागों में बांटे। गुलमर के अंदर दो एग्जाम्पल छिपे हैं, गुलमोहर और मटर।
को कैसे, कैसे में भी दो एग्जाम्पल छिपे हैं, केसिया और सेम, और दो भागों में बांटे मतलब कि भाई नहीं कैसे बांटे तो मतलब नहीं बांट सकते, यानी कि एक व्यास सममित यानी कि जाइगोमॉर्फिक। ये याद रखेंगे हिंदी वाले। इंग्लिश वाले याद रखना, गुल जाऊं पी जाऊं जा बीन तो बजा, गुल जाऊं पी जाऊं जा बीन तो बजा। अरे यार तुम नागिन थोड़ी हो, लेकिन फिर भी याद रखो, गुल जाऊं पी जाऊं जा बीन तो बजा। गुल मतलब गुलमोहर, पी मतलब मटर, जा मतलब जाइगोमॉर्फिक और बी मतलब बीन मतलब बीन है ही है। चलिए तो इंग्लिश वाले जाइगोमॉर्फिक के लिए याद रखिएगा, गुल जाऊं पी जाऊं जा बीन तो बजा। और फिर थर्ड जो फाइनल एग्जाम्पल आता है एसिमेट्रिक का, एक ही एग्जाम्पल आपके एनसीईआरटी ने दिया है कहना, जिसके लिए आप सिंपली याद रख सकते हो, कहो ना नहीं बंटूंगा मैं, मतलब कि नहीं बंटना है, मतलब कि एसिमेट्रिक है और इसका एग्जाम्पल है कहना। I hope आपको अच्छे से तीनों पार्ट के लिए अच्छे से एक ट्रिक याद हो गई होगी। और हिंदी वाले स्पेशली इस लाइन को जरूर याद रखें, दोस्त सर को मिर्ची लगी क्योंकि वो तिरछिया सम्मित निकले, गुलमर को कैसे कोई दो भागों में बांटे, कहो ना नहीं बांटूंगा मैं। और अपने ड्रीम्स को कोई चेंज करता है तो उसको एक लाइन ज़रूर कह देना कि यूँ कैसे कर दो अपने सपनों का अंत तुम्हारी बातों से, जगह हूँ जिसके लिए पूछो मुझसे या पूछो उन डरावनी काली रातों से। Thank you for watching this video. आगे जो भी ट्रिक्स होगी, ठीक है, वो मैं अगले वीडियो में डिस्कस करता हूँ। मॉर्फोलॉजी की काफ़ी ट्रिक्स है मेरे पास, मैं डिस्कस करता हूँ, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। और हाँ, इस टाइम में आपको मैक्सिमम जो क्वेश्चंस करने हैं, मैक्सिमम क्वेश्चंस करते हैं। मैं बार-बार बोलता हूँ कि ये फाइनल टाइम है और यहाँ पे आपको प्रैक्टिस चाहिए खूब सारी क्वेश्चन प्रैक्टिस की। तो ओनली फॉर पेपर्स करिए, प्रीवियस पेपर करिए, एल एन के पेपर है तो वो कर लीजिए, और ओनली फॉर पेपर्स करिए। थ्योरी को रख दीजिए साइड में, आती है नहीं आती है doesn't matter, only for papers करने हैं, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।